हेलो फ्रेंड्स, और आज हम लोग बात करने वाले हैं मुंबई से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चलने वाली vande bharat express के एक्सटेंशन को लेकर। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर मुझे ये कमेंट कर रहे हैं कि vande bharat express एक्सटेंड की जा सकती है या नहीं की जा सकती है। इसका मतलब ये है कि अभी जो vande bharat express जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चल रही है, ये फ्यूचर में नांदेड़ से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चल सकती है या नहीं चल सकती है। तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो को पूरी वॉच करें ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चलने वाली vande bharat express के बारे में। सबसे पहले अगर vande bharat express के टाइमिंग को लेकर अगर बात की जाए तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से तो जालना पहुंचने के लिए vande bharat express साढ़े आठ घंटे का समय लगाती है। इसके बाद अगर वो ट्रेन को एक्सटेंड कर दिया जाएगा हुजूर साहेब नांदेड़ के लिए तो वहां से दो या सवा दो घंटे की जर्नी बढ़ जाएगी। फिलहाल अभी vande bharat express छः स्टॉपों पर रुकती है। पहला स्टॉप होता है उसका दादर, दूसरा थाने, तीसरा होता है कल्याण जंक्शन, चौथा होता है नासिक, पांचवा होता है मनमाड़ जंक्शन और छठवां स्टॉप होता है उसका औरंगाबाद रेलवे स्टेशन। इसके बाद अगर उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो तीन स्टॉप बढ़ जाएंगे। पहला स्टॉप जालना तो ऑलरेडी है क्योंकि वो डेस्टिनेशन है, उसके बाद परभनी बढ़ जाएगा और उसके बाद पूर्णा स्टॉप जो तो टेक्निकल होगा और उसके बाद हुजूर साहेब नांदेड़ होगा। इसका मतलब जालना से तो हुजूर साहेब नांदेड़ के दरमियान में दो से सवा दो घंटे की जो है तो जर्नी बढ़ जाएगी। तो जालना रेलवे स्टेशन से अभी फिलहाल के लिए vande bharat express सुबह में पाँच बजकर पाँच मिनट को रवाना होती है। अगर फ्यूचर में इस ट्रेन को एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो ये ट्रेन जो है तो हुजूर साहेब नांदेड़ रेलवे स्टेशन से रात में दो या तीन बजे के दरमियान में निकलेगी और उस ट्रेन को जो तो डिले नहीं किया जा सकता, उस ट्रेन को जो तो क्रॉसिंग के लिए नहीं रोका जा सकता है। फिलहाल अभी ये ट्रेन जालना से मुंबई और मुंबई से जालना के दरमियान में चल रही है तो बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। अगर इस ट्रेन को फ्यूचर में नांदेड़ रेलवे स्टेशन तक एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो आप मुझे बताइए कि ये ट्रेन के अंदर दो बजे या तीन बजे रात में कौन लोग चढ़ने वाले हैं और कौन लोग ट्रैवल करने वाले हैं। हो सकता है अगर फ्यूचर में स्लीपर vande bharat अगर आ सकती है तो vande bharat express जो है तो Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals to Hazur Sahib Nanded, Hazur Sahib Nanded to Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal चल सकती है। लेकिन इसमें जो है तो सीटिंग vande bharat express नहीं होनी चाहिए, इसमें जो है तो स्लीपर vande bharat होनी चाहिए। तो आप लोग खुद यहाँ पर सोचिए, अगर vande bharat express को एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो आने वाली जो दूसरी ट्रेनें होगी जैसे राजा रानी एक्सप्रेस होगी, नंदीग्राम एक्सप्रेस होगी, देवगिरी एक्सप्रेस होगी, ये ट्रेनें जो है तो बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगी। क्योंकि अभी फ़िलहाल के लिए अगर vande bharat express Jalna railway station से सुबह में पाँच बजकर पाँच मिनट को रवाना होती है और औरंगाबाद रेलवे स्टेशन से सिकंदराबाद लिंगमपल्ली देवगिरी एक्सप्रेस अगर रवाना होती है तो वो देवगिरी एक्सप्रेस को चिक्कलठाना रेलवे स्टेशन पे ही रोक दिया जाता है।
पैंतालीस मिनट पहले जो तो चिकलठाना स्टेशन पर रोक दिया जाता है। क्यों? क्योंकि vande bharat express जालना से निकली है। अगर देखा जाए तो vande bharat express करमाड़ आ सकती है और इधर से vande bharat express अगर निकली है तो कम से कम 30 मिनट का समय लगेगा vande bharat express को करमाड़ आने के लिए। तो आप लोग यहाँ पर देखकर समझ सकते हैं कि ये ट्रेन जो है तो टाइम की पंक्चुअलिटी के लिए बनाई गई है। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, सुबह में पाँच बजकर पाँच मिनट को रवाना होती है जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स को जाने वाली vande bharat express. और ये ट्रेन जो है तो आफ्टरनून में एक बजकर दस मिनट को रवाना होती है Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal to Jalna Vande Bharat express बनकर। तो ये train Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal to Jalna और Jalna to Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals के लिए साढ़े आठ घंटे का समय लगा रही है। इस ट्रेन को अगर फ्यूचर में नांदेड़ तक एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो आप लोग दो घंटे की जर्नी इसके अंदर और ऐड कर दीजिए तो साढ़े दस घंटे की जर्नी होगी। और साढ़े दस घंटे की जर्नी में भी आप लोगों को बैठकर ही जाना है, तो इससे अच्छी आप लोगों के लिए राजा रानी है, देवगिरी एक्सप्रेस है, पनवेल एक्सप्रेस है, तपोवन एक्सप्रेस है। और तपोवन एक्सप्रेस आप लोगों को पूरी डे में है, नाइट में नहीं है। और ये vande bharat express आप लोगों को दो बजे रात में चढ़ना होगा vande bharat express में हुजूर साहेब नांदेड़ रेलवे स्टेशन से, और सुबह में बारह बजे आप लोगों को पहुंचना होगा Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station. और वहां से निकलना होगा आप लोगों को एक बजकर दस मिनट और आप लोगों को हुजूर साहेब नांदेड़ रेलवे स्टेशन आना होगा शाम में दस बजे। तो साढ़े दस घंटे की जर्नी में सिर्फ आप लोगों को बैठकर आना है, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात है। फ्यूचर में एक Vande Bharat express sleeper Vande Bharat express चलाई जानी चाहिए हुजूर साहेब नांदेड़ से तो Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station के दरमियान में। और फिलहाल में जो vande bharat express चल रही है जालना से Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station के दरमियान में, तो उसमें चेयर कार का किराया है तेरह सौ से चौदह सौ रुपये तक के, और एग्जीक्यूटिव क्लास में किराया है तेईस सौ से चौबीस सौ रुपये तक के। तो उसमें आप लोगों के लिए जो है तो इवनिंग स्नैक और दोपहर का लंच दिया जाता है। और सुबह में जो vande bharat express रवाना होती है जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के लिए, तो उसमें आप लोगों के लिए ब्रेकफास्ट और टी दी जाती है और उसके साथ में जो तो स्नैक भी दिया जाता है। तो इसीलिए जो है तो सुबह की vande bharat express में सौ डेढ़ सौ रुपया कम है और आफ्टरनून की vande bharat express में सौ डेढ़ सौ रुपया ज़्यादा किराया है। तो इससे अच्छा है कि जालना से नहीं चलाकर हुजूर साहेब नांदेड़ से तो Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station के दरमियान में एक स्लीपर vande bharat express चलाई जानी चाहिए। फिलहाल के लिए जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के लिए जो सीटिंग vande bharat express चल रही है उसको वही चलाया जाए और उसके दरमियान में ही उसको चलाया जाए। लेकिन हुजूर साहेब नांदेड़ से तो Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station के दरमियान में एक स्लीपर vande bharat express जो है तो जल्द से जल्द चालू होनी चाहिए। और इलेक्ट्रिफिकेशन का जब काम कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद जो है तो एक vande bharat express चलनी चाहिए हुजूर साहेब नांदेड़ से तो Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station के दरमियान में स्लीपर vande bharat express. हुजूर साहेब नांदेड़ से Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station के दरमियान में जो स्लीपर vande bharat express चलाई जाएगी तो उस vande bharat express को नौ या साढ़े नौ या ग्यारह या साढ़े ग्यारह के दरमियान में हुजूर साहेब नांदेड़ रेलवे स्टेशन से रवाना किया जाए और सुबह में अर्ली मॉर्निंग साढ़े छः या सात बजे मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स रेलवे स्टेशन में उसका अराइवल टाइम किया जाए। तो ऐसी एक vande bharat express जो है हुजूर साहेब नांदेड़ से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल से तो हुजूर साहेब नांदेड़ रेलवे स्टेशन के दरमियान में चलनी चाहिए। और जो vande bharat express अभी जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स रेलवे स्टेशन के दरमियान में चल रही है उसको कंटिन्यू किया जाए, लेकिन उसको हुजूर साहेब नांदेड़ रेलवे स्टेशन पे एक्सटेंड नहीं किया जाए, क्योंकि रात में दो और तीन बजे कोई भी पैसेंजर जो है तो उस ट्रेन को अफोर्ड नहीं करेगा, उस ट्रेन में जर्नी नहीं करेगा। इस बात का भी जो है तो रेलवे को ख्याल करना चाहिए। तो ये थी आप लोगों के लिए जालना से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चलने वाली vande bharat express को एक्सटेंशन को लेकर इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।